गाइस आज मेरे hair transplant को पूरे चार साल से भी ज़्यादा समय हो चुका है और इन चार सालों में मेरे ट्रांसप्लांटेड hair की क्या कंडीशन है, आपको बालों की जड़ भी बताऊंगा। ये जो बाल जो आप सामने से देख रहे हैं ना कि कितने अच्छे दिखते हैं, क्या ऐसे ही बने हैं चार साल बाद भी मेरे ट्रांसप्लांटेड hair, या फिर इनमें किसी तरह का कोई चेंजेस आया है, क्या किसी तरह की कोई डेंसिटी में कमी आई, या फिर बीच में किस किस तरह के फेस आया, कौन कौन सी मेडिसिन मैं अभी भी ले रहा हूँ, कौन कौन सी मेडिसिन मुझे कब तक लेना पड़ी थी, उस समय मेरे hair transplant में कितना कॉस्ट आया था और अभी मेरे hair transplant के क्या रिजल्ट है, और भी सारी डिटेल जानकारी, क्या किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट मिला, वो सब भी आज इस video में आप डिटेल में जानने वाले। तो दोस्तों सबसे पहले तो वो बात कर लेता हूँ, क्योंकि ये जो आगे ट्रांसप्लांटेड hair आपको दिख ही रहे हैं और आगे बहुत सारी चीज़ें इस video में देखने को मिलेगी कि क्या फ़ायदे मुझे मिले। सबसे पहले तो फ़ायदे की बात करें, क्योंकि जो फ़ायदा मिला है ना वो आप बता नहीं सकते, आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि कितनी खुशियाँ मुझे मिली इस hair transplant की वजह से। मैं वो सब चीज़ भूल गया, क्योंकि आज के चार साल पहले की बात करूँ तो जब भी मैं आ, जो बाल्डनेस थी, मैं साइड से ही पूरे hair चले गए थे, साइड में ही गंजापन आ गया था, दोनों कोने खाली हो गए थे। तो कहीं भी जाने से पहले बालों को देखना, कहीं भी हम शादी में गए या फिर कहीं और भी जगह गए, ऐसी जगह जहाँ पे हमको गैदरिंग में जाना है या फिर कुछ स्पेशल जगह जाना है, तो सबसे पहले तो बालों को देखो, फिर उनको ऐसे जमाओ और ये सब चीज़ें। और कॉन्फिडेंस तो पूरी तरह से कॉन्फिडेंस की वाट लग गई थी। और अभी आप देख रहे हो जब मैं video में आपको बता रहा हूँ तो कितने कॉन्फिडेंटली बता रहा हूँ, और यही जो है मैं आगे सबको इसी तरह से बात करता हूँ सबसे। अभी भी ये कंडीशन है मेरी चार साल बाद भी, क्योंकि इतना अच्छा result अभी भी मेरा मेंटेन है। हालांकि बहुत सारे डाउनफॉल आए हैं मेरे result में, वो आगे देखेंगे आप क्या क्या चेंजेस आया है। और hair transplant कराना मेरा लाइफ का one of the best decision था दोस्तों। इससे मतलब मेरे लाइफ का सबसे ज़्यादा बेस्ट डिसीजन मैं इसी को कहूँगा, hair transplant कराने को, क्योंकि जब मैंने hair transplant नहीं कराया था उससे पहले मैं सारे ट्रीटमेंट ऑलमोस्ट ट्राई कर चुका था। और मेरा हेयरफॉल जो हुआ था, जो मेरे बाल गए थे, जैसे कि इन फोटो में देख रहे हैं, वो कॉर्नर से गए थे, हेयर लाइन के लिए गए थे। और हेयर लाइन के लिए जो है सिर्फ transplant ही एक बेस्ट चीज़ है। आप डॉक्टर से भी पूछेगा वहाँ पे कुछ भी ट्रीटमेंट वर्क ही नहीं करेगा, वहाँ पे आपको transplant ही लेना पड़ेगा। वो थोड़ा बहुत हल्का सा चेंजेस आ सकता है सिर्फ फाइव टू टेन परसेंट, but आपको टोटली चेंज जो देखने को मिलेगा वो सिर्फ hair transplant की वजह से मिलेगा। चलिए दोस्तों बालों की जड़ भी देख ही लेते हैं और बातें भी करते हैं सारी। दोस्तों जो मेरा result आया था hair transplant का कंप्लीट result, वो आठ महीने में लगभग आ चुका था। बहुत ही अच्छा result मेरे को आठ महीने में hair transplant का देखने को मिल गया था। और फिर भी पूरा result मेरा जो है वो लगभग साल भर तक आया करा, क्योंकि वो धीरे धीरे इंप्रूवमेंट और होता गया, पाँच परसेंट दो परसेंट इस तरह से। बाकी आठ महीने में मेरा लगभग नाइन्टी परसेंट result कह सकते हो मुझे देखने को मिल गया था, जो कि मैं अपने सारे video शेयर करता ही हूँ, उसमें आपको result देखने को मिल ही जाएंगे मेरे। आप मंथ टू मंथ देख सकते हैं, सारे result के video आपको मिलेंगे किस तरह से धीरे धीरे इंप्रूवमेंट आया। और दोस्तों वो result जो मेरे को पंद्रह महीने में, मतलब साल भर से पंद्रह महीने में जो मिला था फुल डेंसिटी के साथ में, वो लगभग result मेरा मेंटेन रहा। कुछ तीन साल तक एज it is maintain रहा, उसमें किसी भी तरह का कोई चेंज आया ही नहीं। दो या तीन परसेंट चेंज आया होगा तो आया होगा, वो मेरे result वाले video देखेगा, बाकी कोई ज़्यादा चेंज आया ही नहीं। दो तीन से या फिर फाइव परसेंट से ज़्यादा चेंज ही नहीं आया। result इतना घना मेरा मेंटेन रहा तीन साल तक। उसके बाद में थोड़े डाउनफॉल आने लग गए, वो क्या क्या आए पहले आप देखो। अभी क्या कंडीशन है, चार में चार साल से ज़्यादा समय हो गया मेरे Hair Transplant को। ये देखिए मैं आपको बालों की जड़ भी दिखा रहा हूँ, यहाँ पे तो किसी तरह का कोई चेंज दिख ही नहीं रहा है। ये देखिए इस जगह पे कोई चेंज नहीं दिख रहा है, पर आगे यहाँ साइड में आपको चेंज देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको ये दिख जाएगा कि मेरे जो ट्रांसप्लांटेड hair है वो अलग है और वो एरिया अलग है जो transplant नहीं किया गया है। मैंने मेडिसिन कौन कौन सी ली, अभी कौन कौन सी ले रहा हूँ, कौन कौन सी कब तक ली थी, वो भी video में आगे बताऊंगा। और इधर की साइड देख लो पहले, है ना, इधर की साइड तो पता ही नहीं चल रहा। हाँ दोस्तों यहाँ पे देखो हल्की सी थिनिंग दिख रही है आपको, एक लाइट सी थिनिंग आपको देखने को मिल सकती है। बाकी यहाँ पे कोई नोट ही नहीं कर पाएगा, ऐसे तो जज नहीं कर पाएंगे। मैं पास से दिखा रहा हूँ आपको, इतना पास आ गया इसीलिए आपको बालों की रूट दिखा रहा हूँ, इतना तो कोई चांदा ज़्यादा जो है मेजर चेंज नहीं दिख रहा। हाँ यहाँ पे देखिए, यहाँ से जो मेरा एग्जिस्टिंग hair है, मैं भी कैमरे में देख के पता लगाता हूँ थोड़ा सा, वैसे तो मैंने मिरर में देख रखा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ तक जो है आपको hair की डेंसिटी एक लाइटली कम दिखेगी, ज़्यादा तो नहीं कहूँगा। और यहाँ पे से डेंसिटी थोड़ी सी ज़्यादा दिख रही, जब मैं ऐसा करूँगा तो आपको पता चलेगा। देखो आपको इतना डिटेल में दिखा रहा हूँ, ये देखिए। बाकी मैं इस साइड आपको दिखाता हूँ, एक तो यहाँ पे आप अलग ही जज कर जाएंगे, है ना। जब मैं इसको थोड़ा सा दिखाऊंगा आपको, ये देखिए दिख रहा आपको, यहाँ पे से मैं उस चीज़ को निकाल रहा हूँ पहले से। देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कितना ज़्यादा दिख रहा है आपको, देख रहा है यहाँ पे से। तो ये आगे जो है ट्रांसप्लांटेड hair है मेरे, और ये जो गैप आई है देखो ट्रांसप्लांटेड hair से यहाँ के बीच में कितनी गैप आई है दोस्तों। ये देखिए, ये ट्रांसप्लांटेड hair को थोड़ा सा आगे कर लेता हूँ, नहीं यहाँ पे तो दोनों मिक्स ही हो रहे हैं, ऐसा कुछ भी सीन नहीं है। यहाँ पे भी नहीं है शायद से, सिर्फ यहाँ पे ब्लैकनेस आ रही है। एक मिनट के देखिए मैं आपको पास से दिखाता हूँ, है ना, इतनी पास से ही दिखेगा। देखो ये चीज़ आप अच्छे से देख पा रहे होंगे, ये है ना, इतना गंजापन जो दिख रहा है आपको। और आगे तो ये ट्रांसप्लांटेड hair है, इसमें तो है घनापन, देखो है ना, ट्रांसप्लांटेड hair को ऐसा करके दिखाऊंगा तो घनापन दिखेगा आपको, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। पर ये जो है थोड़ा कैमरे को फोकस करने में समय लगता है, और वो ये चीज़ यहीं पे हाईलाइट हो रही, पीछे नहीं हो रही ना। ये देखिए यहाँ पास से दिखाता हूँ क्योंकि वो लाइटिंग, एक्स्ट्रा लाइटिंग की वजह से ज़्यादा चमक रही है। ये देखो, ये तो क्या हुआ, मेरा जो एग्जिस्टिंग hair है, है ना, वो यहाँ पे से रिसीड करना स्टार्ट हो गया, ट्रांसप्लांटेड hair आगे अलग हो गए। ये देखो ट्रांसप्लांटेड hair अच्छे बने हुए हैं, और वो सिर्फ आपको इस साइड मिलेगा, इस साइड वो चीज़ देखने को ही नहीं मिलेगी। इस साइड में आपको दिखाऊँ ना तो कुछ भी नहीं दिखेगा। हल्की सी थिनिंग यहाँ पे कुछ नज़र आ सकती है, यहाँ पे, ये यहाँ पे, बस यहाँ पे हल्की सी थिनिंग है। वैसे तो जज बिल्कुल भी नहीं कर पाता कोई, बट इस साइड जो ये चीज़ दिखती है, तो इसीलिए मैंने आपको स्पेशली ये चीज़ दिखाना थी। ये देखो वो गैप क्लियर दिख रही है। मेन पॉइंट कहाँ पे बन रहा है, यहाँ पे, बस ये है, आगे भी नहीं है, ये यहाँ पे।
बाकी तो आप जब दोनों बालों को अलग करेंगे और एकदम लाइट डालोगे तो सभी के ऐसे ही दिखेंगे। तो ये चीज़ आप समझ लिए। सबसे पहले मैं आपको ये दिखा दूँ कि मेरा जो transplant हुआ था वो आगे आगे में हुआ। तो ट्रांसप्लांटेड hair कैसे है, ये एग्जिस्टिंग hair की जो है बीच में ऐसी गैपिंग आई, किस वजह से आई है, सारी जानकारी सारी बातें आगे बताऊंगा मैं आपको। क्योंकि दोस्तों एक चीज़ समझ लो आप, हो सकता है कोई स्किप कर दे ये देख के। दोस्तों इसके मुझे दो मेजर सर्जरीज से गुजरना पड़ा है अभी लास्ट सिक्स मंथ के अंदर, तो वो बताऊंगा आगे किस चीज़ की सर्जरी, उसका मेरे बॉडी पे क्या असर पड़ा है और ये पैटर्न बाल्डनेस किस तरह से बढ़ता है, ये सारी जानकारी। तो ये हेयरलाइन देख लो पहले अच्छे से देखो आप, ये मेरी हेयरलाइन है hair transplant के बाद में अभी भी। ये देखिए जो transplant करके लगाए गए पूरी टोटली हेयरलाइन बनी थी और देखो आज भी कितनी शानदार है। देखो ये देखो, आ, हाँ ये फोकस कर लिया पूरा, ये देखिए। अब दोस्तों यहाँ पे भी एक और चीज़ हुई है, वो देखिए आप पहले थोड़ा सा देखिए, मैं थोड़ा सा जूम करके बताऊंगा, है ना। यहाँ पे देखो मेरा यहाँ तक transplant हुआ था और जब मेरा ये transplant होता है, जब ये पॉइंट दिख रहे हैं यहाँ पे कुछ hair आपको नजर आ रहे होंगे, कुछ hair में थोड़ा जूम कर देता हूँ अच्छा सा इसको। और यहाँ पे देखो इसको, जब मेरे ये पीछे जो hair गए ये पूरे यहाँ से आते थे ये hair, मतलब यहाँ से पूरी एक हेयरलाइन बनी थी, आप वो फोटो में देखोगे। और ऐसा मेरे पूरे hair यहाँ पे थे, मतलब इतने मोटे नहीं थे, पर ये जो थिनिंग आपको ये पोर्शन में दिख रही है, यहाँ पे जो थिनिंग आपको नजर आ रही है वो ऐसे hair मेरे यहाँ हुआ करते थे उस समय में। तो चार साल में मेरे कॉर्नर रिसीड करे, पीछे गए, क्योंकि मेरे कॉर्नर में एक भी ग्राफ नहीं लगाया गया था। इधर देखो, इधर ज़्यादा रिसीड नहीं करा है, पर यहाँ तक मेरे लगे थे, यहाँ पे भी हल्के से आ गए थे, पर इधर कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं आया। पर इधर की साइड बहुत मेजर चेंजेस आ गया जो कि आप इसमें देख सकते हो। देखो तो यहाँ पे जब थे तो यहाँ पे ग्राफ की नीड्स नहीं थी, और बाकी जो ऊपर transplant हुआ तो वो देखो कितने अच्छे बने हुए। इधर देखो, ये देखो, ये देखो हेयरलाइन। और दोस्तों जब मेरा transplant हुआ था ना, जब ये बीच बीच में यहाँ पे पहले एग्जिस्टिंग भी हुआ करते थे, यहाँ पे तो एग्जिस्टिंग नहीं थे, तो यहाँ की हेयरलाइन जो आपको डार्क दिखेगी है ना, बहुत ज़्यादा अच्छी दिखेगी, और यहाँ पे थोड़ी सी एक लाइटली थिनिंग देखने को मिल रही होगी, नहीं दिख रही है, है ना, फिर भी हल्की सी थिनिंग देखने को मिल रही होगी। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक डार्कनेस दिख रही होगी, है ना, यहाँ पे क्योंकि पूरे ट्रांसप्लांटेड hair, यहाँ पे एग्जिस्टिंग hair एक भी नहीं हुआ करता था। पर जो सामने की बात करूँ अगर मैं, तो ये सामने जो आप देख रहे हैं यहाँ पे एग्जिस्टिंग hair का हल्का सा सपोर्ट था यहाँ पे। तो कुछ इस तरह की कंडीशन है अभी hair transplant के बाद में मेरी अभी भी। तो यहाँ पे दोस्तों अगर ट्रांसप्लांटेड hair की बात करूँ तो ट्रांसप्लांटेड hair लगभग एज it is maintain है, किसी तरह का कोई चेंजेस नहीं आया। फिर भी जो मेरे एग्जिस्टिंग hair थे यहाँ पे उसमें हल्की सी थिनिंग हुई है, जिसकी वजह से result में अभी क्या क्या चीज़ हुई है वो पहले बता देता हूँ, फिर कितनी कमी देखने को मिली है और थोड़ा बहुत चेंजेस जरूर आया। दोस्तों क्या हुआ, लास्ट थ्री मंथ पहले मुझे एक मेजर सर्जरी से गुजरना पड़ा, जिसमें एनोरेक्टल रिलेटेड मेरी एक सर्जरी हुई थी और जिसमें मुझे पंद्रह से बीस रोज़ तक टोटली बेड रेस्ट रहा और बहुत सारी चीज़ों का बाउंडेशन था और बहुत सारी मेडिसिन पहले भी चली। और उसके जस्ट तीन महीने पहले, तीन महीने पहले स्टोन रिलेटेड एक सर्जरी हुई। तो दो मेजर सर्जरी से गुजरा हूँ मैं, एक तो पहले पथरी की है ना, और आप जानते ही है कि जब बॉडी लास्ट सिक्स मंथ में, लास्ट सिक्स मंथ, हाँ सिक्स मंथ ही हुए, सिक्स टू सेवन मंथ में दो सर्जरीज मेरी बॉडी में हुई है और बॉडी को इतने पेन से निकलना पड़ा है। आप 10 किलो वेट लॉस हुआ था मेरा, तो आप समझ सकते हैं बॉडी पे कितना ज़्यादा असर पड़ा है मेरे को इस चीज़ का। उसके बाद भी मेरे इतने अच्छे hair है, तो एक बहुत ही अच्छी बात कहूँगा कि यार अब आपको बताता हूँ मेरे result में जो मुझे टोटली result मिला था उस और अभी में 10% का चेंजेस डेफिनेटली आ गया। तो जो तीन साल में result मिला था वो बहुत ही ज़्यादा शानदार था और बहुत ही घनापन था। और उसके बाद में मुझे पथरी हुई, पथरी के बाद में एक और हुआ, तो दो सर्जरीज हुई, उसके बाद में मेरे जो result में काफ़ी फ़र्क पड़ गया। दस परसेंट का चेंजेस देखने को मिला, हालांकि ज़्यादा नहीं होता क्योंकि चार साल में दस परसेंट result में फ़र्क पड़ना है ना बहुत ही कम होता है, क्योंकि हमारा नाइन्टी परसेंट result तो एज it is maintain है। जो मेरे एग्जिस्टिंग बाल है उनमें थिनिंग क्यों आई, क्योंकि मेरे को एक पैटर्न बाल्डनेस था। पैटर्न बाल्डनेस मेरे पापा के भी दोनों कॉर्नर चले गए है ना, बहुत ज़्यादा पीछे तक गए, तो मेरा भी कंटिन्यू आगे बढ़ रहा था। तो उसके लिए मैं मेडिसिन लेता था जिससे उनको स्टेबल बनाया रखा था मैंने। जो आपने इस साइड गैप देखी ना मेरी, क्योंकि वो तीन साल तक नहीं आई थी, तीन साल तक आपको result बताते आया, साढ़े तीन साल तक भी वो एज it is अब थोड़ी दिखने लगी है। और दोस्तों ये अभी थोड़ी सी कम हो गई है, हल्की सी कम हो गई, वरना दो महीने पहले जब मेरी सर्जरी हुई थी और उसके एक महीने बाद, क्योंकि डाइट बहुत लिमिटेड हो गई, बहुत लिमिटेड खाता था मैं और इतनी मेडिसिन चल रही थी, तो वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा, अभी तो डेंसिटी और ज़्यादा इंप्रूव कर गई है, वापस से hair बहुत अच्छे हो गए। जिन्होंने मुझे दो महीने पहले देखा था वो जानते हैं कि मेरे hair की कंडीशन भी क्या हो चुकी थी और मैं खुद भी कितना ज़्यादा दुबला हो चुका था, वो आप उन वीडियोज़ में देख सकते हैं। तो मैं मेडिसिन लेता था अपने एग्जिस्टिंग hair को मेंटेन करने के लिए, उसमें फिनास्टेराइड, biotin और minoxidil तीनों चीज़ में लेता था। कुछ समय तक तो मैंने minoxidil तो दो, एक टाइम पहले शुरुआती छः महीने जब transplant हुआ छः महीने तक एक टाइम लगाया मैंने, और दो टाइम लगाया सॉरी, उसके बाद में एक टाइम कर दिया और लगभग तीन साल तक जो है एक टाइम ही लगाते रहा। और biotin तो समय समय पे लेता था, फिर भी जो है एक टाइम जब लेता था तो पूरी तीस दिन की जो biotin कंटिन्यू डेली लेता था और लगभग दो तीन महीने लेता था, उसके बाद ही गैप करता था। तीन महीने चार महीने से पहले तो गैप करता ही नहीं था। और जो फिनास्टेराइड है वो हफ्ते में दो बार या फिर हफ्ते में तीन, पर मंथ में दस से ज़्यादा मैंने फिनास्टेराइड कभी नहीं लिया। और फिनास्टेराइड मैंने लिए लगभग सत्रह महीने या फिर दो ढाई साल तक कंटिन्यू लिए, मतलब उसमें भी गैप करी, ऐसा नहीं है, पर जब लेता था महीने की दस लेता था, इससे ज़्यादा लेता नहीं था, इससे ज़्यादा तो ली भी नहीं डेली बेसिस पे। और बीच में उसमें भी दो तीन महीने की गैप कर दी थी, फिर एक दो महीने की गैप करी, इस तरह से। पर लास्ट वन ईयर से लास्ट वन ईयर से मैंने कोई मेडिसिन नहीं ली है, biotin भी नहीं ली, फिनास्टेराइड भी नहीं ली और minoxidil बीच में स्टार्ट करा था एक छः महीने पहले, फिर छोड़ना पड़ी तो लगभग पंद्रह बीस दिन के लिए स्टार्ट करी थी, बीच में एक महीने के लिए फिर बंद कर दी, तो लगभग साल भर हो गया कोई मेडिसिन नहीं लिए। अभी मैंने जस्ट पंद्रह दिन पहले से minoxidil सिर्फ एक टाइम लगाना स्टार्ट करा है और उसका result मिलने लगा है। सात शायद दस दिन हो गए होंगे, फिर भी थोड़ा सा फ़र्क दिखा है, पर result तो पता ही है minoxidil का देखने में तीन से चार महीने लगेगा।
दोस्तों video थोड़ा लंबा हो रहा है पर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। चार साल का पूरा एक्सपीरियंस है, थोड़ा तो समय लगेगा, video को कंटिन्यू देखना। video अगर अच्छा लग रहा है अभी तक तो लाइक कर देना, क्योंकि लाइक करते हो तो मेरा हौसला बढ़ता है, आपको सारी चीज़ बताने में आती है। और कमेंट्स करना आपको मेरे video कैसा लगता है और जो बता रहा हूँ वो चीज़ें आपको कैसी लग रही है, गलत लग रही है तो बताओ, कमेंट करो, और सही लग रही है तो वो भी बताओ यार। बाकी result की बात करूँ दोस्तों, मैं इतना ज़्यादा सेटिस्फाई हूँ अपने Hair Transplant के result से, जो लाइफ मुझे मिली है Hair Transplant के बाद में अभी भी, क्योंकि अभी भी जो मेरा result है, जो मेंटेन है, आप हेयरलाइन इतनी अच्छी देख रहे हो, वरना मेरी हेयरलाइन कहाँ तक गई रही थी पीछे देखो, ये दिख रहा है ना आपको खालीपन, बस यहाँ तक मैं गंजा हो चुका होता। आप अंदाज़ा लगा लो मैं यहाँ तक गंजा दिखता अभी, ये गेप दिख रही है आपको, इसी की मैं बात कर रहा था कंटिन्यू की ये कमी आई है। हाँ, यहाँ तक बाल कम रहते मेरे, ट्रांसप्लांटेड hair है, आगे अलग ही गुच्छा निकल के आता है, ये ट्रांसप्लांटेड hair ये है मेरे <laughs> है ना, ये अलग ही दिख रहे हैं ट्रांसप्लांटेड। यहाँ तक गंजा, कोई व्यक्ति यहाँ तक गंजा रहेगा उसकी लाइफ कैसी रहती है। और अभी देखो यहाँ तक बाल है, हल्की सी डेंसिटी जरूर कम हुई है और बॉडी ने दो दो मेजर सर्जरी से निकली है, उसके बाद में और भी प्रॉब्लम आई है, तो उसके बाद में भी इतना अच्छा result मेंटेन होना कितनी बड़ी बात है। अगर मेरे को ये दोनों सर्जरी कराना ही नहीं पड़ती तो सोचो मेरा result कैसा होता, सिर्फ पाँच परसेंट का चेंजेस आता, अभी दस परसेंट का आया। और हो सकता है किसी को कि रख रखाव थोड़ा कम रखे कोई व्यक्ति तो उनको भी जो है इस तरह की जो है कमी देखने को मिलेगी आगे की ओर। ये कमी नहीं, इसको कमी नहीं बोलेंगे, तो एग्जिस्टिंग पीछे जा रहे हैं। ट्रांसप्लांटेड hair आगे अच्छे हैं, ट्रांसप्लांटेड hair में ज़्यादा चेंजेस नहीं आया है, और जो एग्जिस्टिंग hair है उनमें थिनिंग आ रही है, उनमें जो है घनापन कम हो रहा है, क्योंकि इनकी मेडिसिन इस पैटर्न को मैं आगे कंटिन्यू होने से एक साल से इसके लिए कोई प्रिकॉशन नहीं ले पाया, नहीं रोक पाया, इस कारण से ये चीज़ हुई है। अदरवाइज ट्रांसप्लांटेड hair देखो जितने ग्राफ मेरे लगे थे वो एज it is maintain है, इनमें सिर्फ पाँच परसेंट का कह सकते हैं, पाँच परसेंट की जो है कमी आई होगी, पाँच परसेंट की, दस परसेंट टोटल इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो एग्जिस्टिंग है उनका सपोर्ट थोड़ा सा कम हुआ है और पाँच परसेंट ट्रांसप्लांटेड hair में मेरी जो कमी देखने को मिली, तो टोटल मिला के result में अभी तक दस परसेंट का चेंज है। और आप बताओ आपको result कैसा लग रहा है, आप बताइएगा। और जो बातें मैंने बताई है वो आपको सही लगी कि नहीं, बस यही result है मेरा। डोनर दिखा देता हूँ पहले। और देखो दोस्तों मैंने अभी पीछे से आपको डोनर दिखाता हूँ और हल्का सा ब्लैकनेस बढ़ जाता है, कैमरा ऑटोमेटिक उस चीज़ को करता है तो उस चीज़ को देखेगा। ये देखो डोनर दिखा रहा हूँ बाल उठा के, ये देखिए पता ही नहीं चल रहा होगा, आप तो यही नहीं ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे मेरा किस साइड से ग्राफ लिए गए थे किस साइड से नहीं लिए गए थे। मेरे एक ही साइड से ग्राफ निकले थे, पहले आप कमेंट करके बताओ या फिर आप अंदाज़ा लगाओ, मेरे इस साइड से ग्राफ लिए गए थे, इस साइड नहीं लिए गए थे, सिर्फ इतनी जगह को डोनर बनाया गया था, है ना। ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया तो इतनी जगह को डोनर बनाया गया था, इधर नहीं लिए गए, है ना। ये तो इस तरह से मेरे डोनर की कंडीशन है। देखो जब नीचे करते हैं देखो, तो ये देखिए ये मेरे डोनर की कंडीशन है अभी। ओके, लाइक कर दो video को, अच्छा लग रहा है अगर यहाँ तक देख रहे हो तो लाइक कर दो। जब मेरा Hair Transplant हुआ तो मुझे सोलह सौ ग्राफ लगे थे Hair Transplant में। कॉस्ट मेरी तीस हज़ार रुपये Hair Transplant की थी और लगभग टोटली कॉस्ट की बात करूँ मैं, अ, सब कुछ मिला के तो अड़तीस हज़ार लगभग transplant से एक महीने पहले सारे ब्लड टेस्ट वगैरह और transplant के छः महीने बाद सारी मेडिसिन वेडिसिन सब कुछ मिला के अड़तीस हज़ार रुपये टोटल कॉस्ट मेरे Hair Transplant की लग गई थी। और अभी थोड़ा ऑयल लगा के बता देता हूँ, ऑयल लगा के भी दिखा देता हूँ कि डेंसिटी कैसी लगती है। दो मिनट रुकिएगा, लाता हूँ। तो दोस्तों ये देखो मैंने बहुत ज़्यादा ऑयल लगा लिया है, इतना चीठा चीठा हो गया हाथ में, ये देखो कितना ऑयल दिख रहा है, चमक रहा है। तो ये कंडीशन है, देखो ऑयल लगा के पूरा बहुत ज़्यादा ऑयल लगा रखा है।
ये देखो, मेरे को बहुत बेकार लगता है ऑयल लगा। और ये देखो डेंसिटी देखो आगे से आप देखो, आप अच्छे से समझ पाएंगे ऑयल लगाने के बाद में। देखो सिर्फ आपको ये जो गैप दिखाई थी ना, यही दिखेगी यहाँ पे, ये देखो। और यहाँ पे लाइन हल्की सी बनते हुए नजर आ रही, पर ऐसा नहीं वो तो इसमें हम निकालते तो किसी की भी दिखेगी, पर वो मेन चीज़ जो है ना वो यहाँ दिखती। तो टोटली ऐसी कंडीशन है। ये देखो एग्जिस्टिंग में इतनी थिनिंग नहीं आ रही, देखो इधर की साइड भी देख लो, ये देखो है ना, इतनी हल्की सी जो है पाँच परसेंट की जो है। हाँ यहाँ पे देखो ऑयल लगाने के बाद हल्की सी जो समझ में आ रहा है कि यहाँ तक transplant हुआ था। यहाँ पे देखो एग्जिस्टिंग में हल्की सी थिनिंग आ रही है, क्योंकि यहाँ तो आगे ट्रांसप्लांटेड hair है, है ना। यहाँ पे देखो हल्की सी थिनिंग ये पॉइंट पे दिख रही है। तो वरना मैं इतना गंजा दिखता और लाइफ कैसी होती है अभी अगर transplant नहीं करा तो लाइफ कैसी होती। तो ऑयल लगाने के बाद में भी आपने result देखा, पीछे डोनर भी देख लो, डोनर में भी ऑयल लगा लिया है देखो, है ना। तो ये कंडीशन है टोटली मेरा hair transplant की अभी। उम्मीद है video अच्छा लगा होगा। मन में कुछ भी सवाल है फिर भी तो पूछ लेना कमेंट करके, और भी कुछ हेल्प लगे मेरी, आपको कुछ हेल्प लेना चाहते हैं, किसी तरह का कुछ हेल्प लगे तो ले सकते हैं। और बस आज के इस video में इतना ही। ये था मेरा चार साल का hair transplant का result. एक बात फिर से कहना चाहूँगा एंड में कि hair transplant में मेरी ज़िंदगी बदल दी, सही में बदल दी। जो फ्रीडम मुझे मिली है, जो कॉन्फिडेंस आया है, जो बदलाव आया है, बदलाव वही फील कर सकता है जो जिस व्यक्ति, जो व्यक्ति पहले बाल्ड था और उसके जो है वापस से बाल आ जाते हैं वो। उम्मीद है ये सब चीज़ों से आप समझ पाए होंगे मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा था और मेरी क्या फीलिंग्स है वो आप समझ पाए होंगे। बस एक नई लाइफ मिली मिली है hair transplant के बाद में। बस video में इतना ही। लाइक नहीं करा तो कर देना। मिलता हूँ आपसे कोई नए video में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।